रखा अपने विचारों पे कि मैं ठीक हो जाऊंगा और मैं अपने पैरों पे चल के जाऊंगा। एक साल के अंदर वो ठीक हो गया। और इसे आप ऐसे कहेंगे कि भगवान का चमत्कार है, किसी मंदिर का आशीर्वाद मिल गया। जब एक्सीडेंट होता है तो कई बार लोग उदाहरण देते हैं कि कोई एक शक्ति आई, उसने आके मुझे बचा लिया। कई लोगों के जीवन में ऐसी घटना घटी हुई, कोई एक्सीडेंट हुआ, वो शक्ति के रूप को हम नहीं देख पाए, छाया जैसी दिखी, और एक कोई था और जिसने गाड़ी को बाहर निकाला और हम एकदम बाहर आ गए और बच गए। वास्तव में वो आप स्वयं हैं। जो आत्मा है वही परमात्मा है, जो ब्रह्मांड है वही पिंड है। आपके स्वयं का अस्तित्व ही आपके कार्यों को कराने के लिए इतनी सजग है, जो कॉन्शियस जागृत नहीं रहता तो उस समय वो एकदम इमरजेंसी के टाइम में वो बाहर, पावर बाहर आती है। वो स्वयं आप हैं, अपने आंतरिक शक्तियों को जगाते हैं, हम जगा सकते हैं अपने विचारों के द्वारा। अगर नहीं भी जगाएं तब भी मुसीबत के टाइम पे आपकी भीतरी शक्ति जागकर काम करती है। मुसीबत के समय में कहीं आप घबरा गए हैं, कहीं लेक्चर देने गए, भूल गए लेक्चर, लेकिन वहां अचानक आप बोले कि कोई शक्ति आके, तो लोग क्या करते हैं, अपने इष्ट, अपने भगवान, अपने संत, अपने मूर्ति, उसी को ये श्रेय दे देते हैं कि उस भगवान की कृपा हो गई होगी। निश्चित ही उस भगवान की भी कृपा हुई होगी, हम यहाँ अनास्था जगाने नहीं आए, लेकिन इतना ध्यान रखना, भाग्यवादी ये कहते हैं, हम भी भाग्यवादी हैं भाई, संत हैं, धर्म की बात करते हैं, क्या क्या कहते हैं? कहते हैं कि राम किन्न चाहे सोई होई, करे अन्यथा अस नहीं कोई। राम जी जो चाहेंगे वही होगा, दुनिया में कोई कुछ दूसरा कर नहीं सकता। लेकिन जरा इस लाइन पे भी विचार करना कि राम किन्न चाहे सोई होई, करे अन्यथा अस नहीं कोई। तो राम जी का कोई घर बना हुआ है? पहले तो अयोध्या में थे, कहीं ऊपर देवलोक में बैठे हुए हैं, वहां से डिसीजन लेते हैं कि इस आदमी को हमको दुखी करना, इस आदमी को सुखी करना। क्या किसी से उनका बैर है? बताना भाई आप लोग। राम जी का किसी से बैर है कि बोलेंगे कि इसको कष्ट देना, इसका बिजनेस बिगाड़ना, इसको एक्सीडेंट कराना, इसको बहुत बड़ा हीरो बना देना, इसका बिजनेस सफल करा देना, इसको बहुत फेमस कर देना, इसको बहुत नीचे कर देना, इस पे मुकदमा चलवा देना और इसके मुकदमे ऐसे ही ठीक करवा देना। राम जी से रिश्तेदारी है किसी की? जो सिफारिश वहां कर रहा आदमी और वो उसको पक्षपात कर रहे हैं। राम किन्न चाहे सोई होई, करे अन्यथा अस नहीं कोई। इस पे ध्यान देना। तो राम कहाँ है? तो आप खुद बोलेंगे तुझ में राम, मुझ में राम, रोम रोम में राम रे, है या नहीं? कि तुझ में राम, मुझ में राम, रोम रोम में राम रे। तो जो तुझ में राम बैठा है, वही डिसीजन देता है। जो भीतर बैठा हुआ है ना राम, जो खुद सोचने की शक्ति है, वही राम ही भाग्य बनाते हैं। लेकिन बाहर बैठे हुए राम नहीं, भीतर बैठे हुए राम। हम मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप है। कैसे? भीतर बैठा जो राम है, कहते ईच सोल पोटेंशियली डिवाइन, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, हर आदमी दिव्य है। जो परमात्मा है उसी का अंश स्वरूप आत्मा है। तो बाहर बैठा हुआ परमात्मा कोई आपका भाग्य नहीं बना रहा है, भीतर बैठा हुआ परमात्मा भाग्य बना रहा है। तो भीतर के परमात्मा को दिशा कौन देगा? वो खुद ही परमात्मा, मतलब आप स्वयं। दूसरे पे थोपेंगे कि नहीं, कोई कर देता, कोई सहयोग नहीं किया, उसने हमारी बुराई कर दी, उसने निंदा कर दी, उसने टांग अड़ा दिया, इसलिए हमारा खराब हो गया बिजनेस, हमारा काम बिगड़ दिया। कोई यहाँ पे किसी को कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। हम स्वयं हर चीज के लिए जिम्मेवार हैं। हमारी सोच, हमारी सोच ही हमारी अपने परिस्थितियों की सृष्टि करती है, और वही विश्वास हमारा अपने सोचों पे नए भाग्य का निर्माण करता है। ये प्रकृति, लोग कहते हैं परमात्मा करता है, नाम अलग-अलग है। कोई उसे ईश्वर कहता है, कोई अल्लाह कहता है, कोई भगवान कहता है, कोई नेचर कहता है, कोई प्रकृति कहती है। और कई लोगों ने तो कहा कि अलादीन के चिराग की तरह ये प्रकृति है, अलादीन के चिराग की तरह ये नेचर है जिसमें एक जिन्न प्रकट होता है। अब उस भाषा में जिन्न का, हमारी भाषा में परमात्मा कहिए कि ईश्वर सब करता है। तो ईश्वर कहाँ कण कण में व्याप्त है। पूरी नेचर, पूरी प्रकृति, आप और हम, अंदर और बाहर हर जगह परमात्मा ही परमात्मा है, और वही सब कुछ कर रहा है। तो वो बाहर बैठ के नहीं कर रहा, अंदर बैठ के भी कर रहा है। तो चिराग के जिन्न को जब चिराग को घिसते हैं तो एक जिन्न प्रकट करता होता है और कहता है क्या हुक्म है मेरे आका, मेरे मालिक, आपको क्या चाहिए। तो हमने मान्यताएं बना ली है, पूजा पाठ धर्म के अंदर भी ऐसी गलत मान्यताएं हैं जिसके कारण हम दुखी होते हैं, गरीब होते हैं, परेशान होते हैं और कहते हैं भगवान हमारे साथ ऐसा क्यों करता है कि हमेशा हम ही टारगेट होते, पड़ोसी तो सुखी हो जा रहा, सभी लोग सफल होते जा रहा, हम ही मरते जा रहे हैं। हमने सोच लिया है कि थोड़ी देर के लिए नहा के, अगरबत्ती जला के, मंदिर में जाके हम बोलेंगे भगवान से दो मिनट के लिए, भगवान मेरा काम कर देना, तो वो सुनेगा। कैसे नादान है कि एक तरफ तो हम कहते हैं कि ईश्वर सर्वव्यापी है और एक तरफ ये मान के बैठते हैं कि मंदिर में ही वो सुनेगा, बाहर नहीं सुन रहा। चौबीस घंटे जो हम बोल रहे हैं उसको वो नहीं सुन रहा है क्या? जो हम प्लान करके जाते हैं कि अब हम जाएंगे सिद्धि विनायक और वहीं पे जाके बोलेंगे लड्डू लेके, तो वो सुनेगा। और घर में जो हम बोल रहे थे वो नहीं सुन रहा था, क्योंकि वहां भगवान था ही नहीं। और ईश्वर सर्वव्यापी है, हर जगह रहता है, ये हम मानते हैं। ये कैसी हमारी मान्यता है?
कि हम बोलते हैं जाएंगे महालक्ष्मी, वहां पे वो सुनेंगी, यहां पे नहीं सुनेंगी। लेकिन समस्या यह है कि वो 24 घंटे सुनती है। सिद्धि विनायक 24 घंटे सुन रहे हैं, ईश्वर 24 घंटे सुन रहा है, और हम 5 मिनट के बोले हुए चीज को मान लेते। हमने बोला था भगवान आपने नहीं किया, वो बोलता है भाई हमको तो पूरे लिस्ट तुम्हारी जो है उसको पूरा करना है ना, तो 24 घंटे में तुमने जो लिस्ट दिया है वो बहुत लंबी है और मैंने सब पूरा कर दिया, मैंने सब पूरा कर दिया। तो बोले ये तो मांगा नहीं था। तो मांगना तुम किसको समझते हो? ईंटे पत्थर के दीवारों के बीच में जो तुम्हारी आस्था है वो भी है, वहां भी मैं हूं, ऐसा नहीं कि वहां नहीं हूं, लेकिन वहीं पे जाके बोलते हो वही तुम्हारा मांगा हुआ है। हमारे लिए तो जहां भी तुम हो वहीं मैं सुन लेता हूं और उसे भी नोट कर लेता हूं कि ये भी तुम्हारा डिमांड है और मैं अपने बच्चे की हर बात का ख्याल रखूंगा, जो मांगो मैं दूंगा। अब उसमें तुम्हारा भला है कि बुरा, ये डिसीजन लेना तुम्हारा काम है, ये डिसीजन आपका है कि आप क्या मांगते हैं, लेकिन मुझे तो सब पूरा करना है। परमात्मा अर्थात ये सृष्टि या ईश्वर, वो कहता है कि जो मांगो मैं दे दूंगा। ये जिन ये कहता है कि क्या हुक्म है मेरे आका। तो हम सोचते हैं कि सोचेंगे कि इसको हुक्म देना है, वो सोचेंगे, लेकिन वो हर क्षण पूछता है कि क्या हुक्म है। तो हर क्षण हम क्या सोचेंगे? 24 घंटे हम सोचते रहेंगे कि अब इसको क्या हुक्म दे। तो ऑटोमेटिक सिस्टम में वो मान लेता है कि जो बॉस सोच रहे हैं वही हुक्म है। तो हम 24 घंटे क्या सोचते हैं? कभी सोचते हैं कर्जा बहुत हो गया है, कभी सोचते हैं दुनिया बहुत खराब है, कभी सोचते हैं राजनेता लोग गड़बड़ है, कभी सोचते हैं विश्व में शांति हो ही नहीं सकती, कभी सोचते हैं हमारा पड़ोसी बहुत बेकार है, कभी सोचते हैं हमारा भाई ठीक नहीं है, इसने हमको एक दिन सता दिया। तो जो हम सोचते हैं उसी को, अच्छा आपको भाई ठीक नहीं ऐसा सोचना बहुत अच्छा लगता है, तो बॉस लीजिए आपका भाई खराब, आपसे दुश्मनी करवा देते हैं। ठीक है, जो हम सोचते हैं वो हमारे डिमांड मान लिया जाता है और उसे ही पूरा किया जाता है। प्रकृति ईश्वर है, प्रकृति हर क्षण उसे पूरा कर रही है, इसलिए अपनी SOCH पर थोड़ी सावधानी बरती है। और हम जैसे पूजा करने जाते हैं, मांगते हैं कि हे भगवान मुकदमा हार गए 3 बार, इस बार देख लीजिएगा। जितने बार जिसको रिपीट करते हैं और भावनाएं वैसी होती है, ईश्वर वही पूरा करता है। मुकदमा हारने वाले हैं आप। आप कहते बच्चा 2 बार फेल हो गया था, हे भगवान देख लेना इस बार कहीं फेल ना हो जाए, वो फेल होने की दावत आपने दे दी। बहुत कर्जा हो गया है प्रभु क्या करें, कर्जे में डूबे जा रहे हैं, अब तो सहा नहीं जाता है, प्रभु देख लीजिए। बोले अच्छा कर्जा इसको बहुत पसंद है और कर्जा।
इसलिए कभी भी भारतीय ऋषियों ने प्राचीन काल में, बाद में कैसे इन लोगों ने इस टाइप की प्रेयर बना दिया कि कामी कुटिल खलकामी, हम बहुत दीन दुखी दरिद्र हैं, हे भगवान जो सोचोगे वही हो जाओगे। हमारे ऋषि तो ये कहते थे कि विश्वास करो कि तुम परमात्मा के अंश हो, शाश्वत हो, सनातन हो, दिव्य हो, ऊर्जावान हो, अनंत शक्तियों के मालिक हो और दुनिया में आदेश देकर पाने के लिए आए हो। सारी सृष्टि तुम्हारे इशारे पे चलने के लिए बनी है, तुम यहाँ पे दरिद्र बन के जीने के लिए नहीं हो। पता नहीं किसने ये प्रेयर बना दिया कि हे प्रभु हम कुटिल खल कामी, जबकि ऋषियों ने यह भी लिखा था रूपम देही जयम देही, हे प्रभु रूप दीजिए, सौंदर्य दीजिए, वैभव दीजिए। और ये भी हमारे ऋषियों ने, आप नाम जप की महिमा समझ लीजिए, राम राम क्यों जपते हैं, कृष्ण कृष्ण क्यों जपते हैं, क्या ये पोंगापंथी है? कई लोग बात है, अरे तो पोंगापंथी है, भगवान के नाम में लगे हुए हैं, झोली लिए घूम रहे हैं इस्कॉन वाले, हैं, कहेंगे या नहीं? लेकिन नहीं, ये क्वांटम फिजिक्स का रूल है, LAW OF ATTRACTION. Ram Ram बोलोगे बार बार तो राम को अट्रैक्ट कर ही लोगे एक दिन। कृष्ण कृष्ण बोलोगे तो एक दिन कृष्ण अट्रैक्ट हो ही जाएंगे, उनको प्रकट होना ही पड़ेगा। और हमारे ऋषियों ने कहा भी आगे बात बताने वाले हैं, लेकिन इधर आगे आए मुद्दा कि धन चाहोगे तो धन मिलेगा, वैभव चाहोगे तो वैभव मिलेगा, दुख चाहोगे तो दुख मिलेगा, सुख चाहोगे तो सुख मिलेगा, सफलता चाहोगे तो सफलता मिलेगी, असफलता चाहोगे तो सफलता मिलेगी। तो संसार में इन चीजों को चाहने से ये मिल जाती है, तो क्यों नहीं परमात्मा को ही चाह लेते हो? तो परमात्मा को चाहोगे परमात्मा मिलेगा। तो उन्होंने क्या कहा, अहम ब्रह्मास्मि, आप बोलो मैं ही ब्रह्म हूं। आप बोलोगे मैं दरिद्र तो दरिद्रता आ जाती है। बोलते हो मैं कर्जे में दबा हुआ तो कर्जे में दब जाते हो। आप बोलते हो मैं दीनहीन असफल तो असफल हो जाते हो। आप बोलते हो मैं वैभववान पैसे वाला हूं, मनोबल बढ़ा हुआ है, दुनिया में शासन करने के लिए आया हूं, ईश्वर का राजकुमार हूं, तो वो मिल जाता है। तो क्यों नहीं कहते अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूं। सदियों पहले वैदिक काल में ऋषियों ने रिसर्च किया, ये है क्वांटम फिजिक्स। अहम ब्रह्मास्मि सो अहम, जो ब्रह्म है वही मैं हूं, सच्चिदानंदो अहम, सच्चित आनंद जो है वही मैं हूं, अयम आत्मा ब्रह्म तत्वमसि। लोग पढ़ेंगे तो कहेंगे अरे क्या है साधु लोग, तत्वमसि अयम आत्मा ब्रह्म, ये साइंस है। आज साइंस जिसको खोज रहा है वो सदियों से उसको लोग जीते रहे। जोसेफ मर्फी ने एक पुस्तक लिखी, the power of subconscious mind. वो कहते हैं यूं तो भारतीय संस्कृति कहती है कि मन तो एक ही होता है, नाम अलग-अलग उसको आप दे सकते हैं कि conscious mind, subconscious mind, unconscious mind, super conscious mind, चेतन, अचेतन, अवचेतन, सुपर चेतन। तो मर्फी ने दो ही कहा कि आप इसे दो लेवल मान लें कि नीचे वाला लेयर और ऊपर वाला, सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव, सबकॉन्शियस और कॉन्शियस। तो इन दोनों की भूमिका क्या है, कैसे विचार काम करते हैं और कैसे कर्म में परिणित होते हैं, इस पे उन्होंने बड़ा काम किया। तो उन्होंने लिखा कि हमारा जो चेतन मन है अलूल जलूल विचारों का अड्डा है, वातावरण से प्रभावित है। हम जहां जाते हैं वहां के विचार आ जाते हैं और हम प्रभावित हो जाते हैं। सिनेमा हॉल में गए, जो सिनेमा चल रहा है उसको देख के प्रभावित हो जाते हैं और वैसे ही अपने को हीरो मानने लगते हैं उस समय थोड़ी देर के लिए। लड़ाई जब होती है तो विलन पिटाए तो हम खुश और हीरो मार खाए तो हम दुखी। और किसी बुरे विचार वालों के साथ जाते हैं तो उनके विचार प्रभावित कर देते हैं। शराब खाने में जाए, नेगेटिव सोचने वालों के विचार बीच रहे तो वैसे विचार आने लगते हैं। संतों के बीच में जाते हैं, SATSANG में जाते हैं, लगता हमारे जैसा पवित्र आत्मा कौन है। अभी तक हम कहाँ थे, अब लगता HARIDWar SWAMI JI के साथ चले ही जाएं। ऐसा मतलब एकदम आप बदलने लगते हैं। लेकिन सबकॉन्शियस माइंड ब्लाइंड है और बॉस को फॉलो करता है। बॉस कौन है? चेतन मन उसका बॉस है, ऐसा वो मान लेता है। तो उस चेतन मन को जो भी चिंतन आया तुरंत पकड़ता है और पूरे ब्रह्मांड में फैला देता है। तुरंत कहता है कि बॉस को ये चाहिए। अभी आपने सोचा कि अरे मेरे मित्र सारे व्यापारी हो गए, बहुत धन कमाया, मैं तो कहीं नहीं पहुंचा, चलो मुझे भी कमाना है, अमीर बन के दिखाना है, मैं भी बनूंगा अमीर। उसने पकड़ा कि बॉस को अमीर बनना है। पूरी नेचर, पूरी प्रकृति काम करने लगी उसके ऊपर। लेकिन तभी विचार आ गया कि अरे हमारे पास तो पूंजी नहीं है और कोई सहयोग करने वाला भी नहीं है, कहां से होगा। तुरंत उसने उसको भी पकड़ लिया कि बॉस के पास पूंजी नहीं है, कोई सहयोग करने वाला नहीं, ये कभी अमीर नहीं बन सकते। लोग कहेंगे आपने तो कहा था चिंतन करिए सब हो जाएगा, हमने तो खूब चिंतन किया, लेकिन ध्यान नहीं किया कि साथ में नेगेटिव भी कर दिया। तो ये जब दोनों गया तो दोनों को पूरा किया प्रकृति ने, और प्लस माइनस होके रिजल्ट जीरो आ गया। आप कहीं नहीं पहुंच पाए। आपने सोचा सफल व्यक्तित्व बनना है, लेकिन बोले परिस्थितियां साथ नहीं देंगे, मैं कहां से पॉलिटिशियन बनना है, लेकिन जुगाड़ कहीं नहीं दिख रहा है। अरे जुगाड़ से पॉलिटिशियन थोड़े बनता आदमी। पॉलिटिशियन बनना हो, बिजनेसमैन बनना हो, खिलाड़ी बनना हो, सफल एक्टर बनना हो, संत बनना हो, यहां तक कि ब्रह्म बनना हो, सिर्फ सोच से बनता है आदमी। आप सोचिए, और सारे मनोवैज्ञानिक ये कहते हैं कि सोचिए वर्तमान में आप हो चुके हैं।
आप भारतीय संस्कृति के पूजा पद्धति को देखेंगे तो आपको आश्चर्य होगा कि छोटी छोटी चीजें जिनको हम पोंगापंथी समझते हैं, ये तो सब विज्ञान है। आप जब भी कभी पूजा करने बैठते हैं तो पंडित जी कहते हैं पवित्रीकरण करिए। लेकिन क्या पोंगापंथी है, अभी तो नहा के आए थे और अब दो एक चम्मच जल छिड़क लेंगे तो कोई पवित्रता आ जाएगी, ये क्या बार बार कराने की जरूरत क्या है। लेकिन आप ध्यान देंगे कि पंडित जी जब कहते हैं कि जल छिड़किए और बोलिए कि मैं पवित्र हो रहा हूं, मैं पवित्र हो जाऊंगा, ऐसा नहीं, फ्यूचर टेंस में नहीं बोलते, मैं पवित्र हो रहा हूं। इन मंत्र से।